हेलो गाईस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सारुख खान के अपकमिंग मूवी पठान के बारे में जैसा कि आप जानते ही हैं ये मूवी इन दिनों काफी सुर्खियों में है वहीं मूवी की रिलेज डेट भी एनाउंस कर दी गई है जी हां सारुख खान की मोश्ट अवेटेड मूवी पठान 25 जनवरी को रिलेज होगी आपको बता दे कि मूवी को सिधार्त आनन डाइरेक्ट कर रहे हैं वहीं आदेते चोपडा इस मूवी के प्रोडियूसर है ये एक एक्सें ड्रामा मूवी है जिसमें सारुख खान, दिपिका पादुकोन, सल्मान खान, जौन एबराहिम, आसुतोस राना और डिम्पल कपाडिये जैसे बड़े-बड़े इस्टार्स नजर आने वाले हैं रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग इस मूवी का बजट टू-फिफ्टी करोड से भी ज़्यादा का है बात करें फिल्म पठान के इस्टार कास्ट की फीज डिटेल्स की तो सारुख खान इस मूवी के लिए सबसे ज़्यादा फीज चार्ज किये हैं मूवी में सारुख खान ने पठान का रोल प्ले किया है और इसके लिए उन्होंने 100 करोड चार्ज किया वहीं दिपिका पादुकॉर्ण जोकी लीड एक्टरेस के तोर पर नजर आएंगी उन्होंने इस मूवी के लिए 15 करोड रुपे चार्ज किये फिल्म पठान में जॉन एब्राहिम विलिन के किवदार में नजर आएंगे उन्होंने फिल्म में काफी बॉड़ी एक्सपोज किया है जॉन इस मूवी के लिए 20 करोड रुपे फीस चार्ज किये हैं वहीं इस मूवी में सलमान खन कैमियो करते नजर आएंगे खबरों की माने तो सलमान ने अपने रॉल के लिए ये सराज फिल्म से कोई फीस नहीं ली है पठान की रिलीज डे 25 जनवरी अनाउंस की गई है आप इस मूवी के लिए कितने एक्साइटेड हैं कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं